चलिए बच्चों, और 24 फेब की जो Evening Shift है, अ, उसका डिस्कशन करते हैं। अ, सबसे पहला सवाल बहुत ही, अ, बेसिक सा ही सवाल पूछा गया है। अ, हमने आपको क्लास के अंदर बड़ा जेनर डायोड पढ़ाया था और उसमें उससे पहले Zener breakdown and avalanche breakdown आपको सिखाया था। उसमें से जेनर के ऊपर ये सवाल है, which of the following is correct for Zener diode. Zener diode के लिए डोपिंग कैसी होगी और डिप्लेशन रीजन की थिकनेस क्या होगी, ये हमसे सवाल पूछा गया है। हालांकि ये थ्योरेटिकल सवाल है, लेकिन हमने क्लास के अंदर एग्जैक्टली बेटा इस बात को कर भी रखा है कि जेनर डायोड के अंदर जो बीच वाला रीजन होता है, जो हमारा डिप्लीशन रीजन होता है, उसकी थिकनेस बहुत कम होगी, इन द ऑर्डर ऑफ बड़ा माइक्रोमीटर्स के आसपास होती है, and it is heavily doped, it is heavily doped, doping अच्छी खासी होगी, तो अच्छी खासी डोपिंग होगी और थिकनेस बड़ा कम से कम होगी। Uh, heavily doped and depletion region thickness is less, ये आपका आंसर आएगा, बड़ा ही आपका आंसर आएगा, ये आपका आंसर। जो हमारा एवलांच ब्रेकडाउन था, अगर किसी को याद हो तो उसके अंदर ये जो रीजन था, जो हमारा डिप्लीशन रीजन है, ये, अ, मीडियम डॉप्ड था और इसके थोड़ी सी जो थिकनेस थी वो थोड़ी सी ज़्यादा थी। I hope आपको याद भी आ रही है ना। चलिए नेक्स्ट, अगला सवाल बिल्कुल सिंपल सेंटर ऑफ मास के फॉर्मूला बेस्ड सवाल है। सवाल इस तरह से है कि आपके पास एक डिस्क है जिसमें से ए बाई टू रेडियस का हमने एक छोटी डिस्क इसमें से कट कर दी है। हमसे पूछा है कि बताइए कि X coordinate of centre of mass क्या होगा। हमसे पूछा गया है कि X coordinate of centre of mass क्या होगा। बड़ा बहुत सिंपल है, ये तो हमारा जो भी कैविटी वाला सवाल था बिल्कुल वही हो गया। कैविटी वाले सवालों के हिसाब से अगर देखें तो X coordinate of centre of mass का सीधा सीधा फॉर्मूला हुआ करता था, पूरा एरिया इंटू उसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस कैविटी का एरिया इंटू उसका एक्स कोऑर्डिनेट डिवाइड बाय पूरा एरिया माइनस कैविटी का एरिया। I hope बेटा आपको फॉर्मूला याद होगा। पूरा area of course pi A square multiplied by उसका एक्स कोऑर्डिनेट, अगर पूरी डिस्क होती तो उसके सेंटर ऑफ मास का एक्स कोऑर्डिनेट तो ए आता, माइनस ये कैविटी का एरिया, बेटा कैविटी का area is pi A square by four multiplied by उसका एक्स कोऑर्डिनेट, उसका एक्स कोऑर्डिनेट, इसके सेंटर ऑफ मास तो यहां पर है, इस सेंटर ऑफ मास का कोऑर्डिनेट यहां से बड़ा कितना आएगा, A plus A by two, that comes out to be three A by two divided by of course A minus A one, A minus sorry pi a square minus pi a square by four. आप बड़े आराम से इसमें कह सकते हैं कि that is, uh, pi a cube minus बड़ा ये कितना आ गया three pi a cube upon eight. Check करना बेटा, नीचे तो एट आ गया, ऊपर बेटा थ्री आ गया, divided by, divided by, uh, one minus one by four बेटा कितना हो गया three by four times pi a square. बेटा pi a square pi square तो कैंसिल हो गया, uh, one minus three by eight is of course five by eight times of a divide by three by four, that is I think five by six times of a. कोई ऑप्शन है क्या ऐसा? हाँ बेटा बिल्कुल ऑप्शन, हमारा जो पहला ऑप्शन वो यही तो है, ये हमारा आंसर है। ठीक है, आगे चलिए बच्चों। नेक्स्ट, ये सवाल थोड़ा अच्छा है, मतलब कैलकुलेशन के हिसाब से अच्छा है, ऐसे कॉन्सेप्चुअली तो ठीक है बेटा, दिखते ही पता लग जाता है कि क्या करना है, लेकिन, अ, इस साल JEEMain के पेपर जितने आसान पूछे गए उसके अगर कंपैरिजन में अगर देखें तो सवाल थोड़ा सा रिलेटिवली, अ, बढ़िया वाली साइड में है, कॉन्सेप्चुअली कुछ खास बड़ी काम इसमें है नहीं। A body is projected from origin, let's say बेटा ये आपका origin, with velocity v naught, कितनी वेलोसिटी के साथ? We not के साथ। चलो यहां से चलना स्टार्ट हुआ, ये आपका x equals to zero, इस पर कोई फोर्स लग रहा है बेटा माइनस अल्फा एक्स स्क्वायर, ठीक है बेटा अच्छी बात है। Find the maximum distance from the origin up to which the body can go, बेटा मैक्सिमम कितने डिस्टेंस तक जा सकता है। सवाल में लिखा हुआ है कि यहां से एक्स डिस्टेंस दूर जब चला जाएगा तब इस पार्टिकल के पास लेट से सामने की तरफ वेलोसिटी v होगी और पीछे की तरफ एक्सेलरेशन होगा। सर पीछे की तरफ क्यों? बेटा फोर्स नेगेटिव दे रखे हैं तो ऑफकोर्स पीछे की तरफ, और उस एक्सेलरेशन की वैल्यू होगी बेटा माइनस तो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन बता रहा है इसलिए एक बार ऐसे alpha x square upon m. This is the acceleration. Acceleration is alpha x square upon m. This acceleration can be written as minus dv by dt as well as v dv by dx. अगर मुझे, अ, velocity as a function of time वगैरह निकालना होता तो इसको सॉल्व करता, बट मुझे velocity as a function of position निकालनी है इसलिए मैं इसको यूं सॉल्व कर रहा हूं। मुझे सिर्फ ये वाला इक्वेशन सॉल्व करनी है। It gives me alpha x square upon m into dx is equals to minus v dv. Integrate, integrate. बिल्कुल शुरुआत में x की वैल्यू जीरो थी, तब बेटा आपकी जो वेलोसिटी थी वो v naught थी। पार्टिकल जैसे जैसे आगे जाएगा एक्सेलरेशन पीछे है, लगातार वेलोसिटी कम होगी, कम होगी, कम होगी, कहीं ना कहीं जाकर वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और ऑफकोर्स वही आपका मैक्सिमम एक्स कोऑर्डिनेट होगा। तो कहीं ना कहीं जाकर बेटा वेलोसिटी जीरो होगी, वो आपका एक्स कोऑर्डिनेट मैक्सिमम होगा। ये मुझे एक्स निकालना है।
माइन सॉरी बेटा अल्फा ठीक है, एम ठीक है, एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन बेटा ऑफ कोर्स आएगा x cube by three, limit लगाऊंगा तो x cube by three minus zero cube by three, that comes out to be v d v का इंटीग्रेशन आएगा we square by two, limit लगाऊंगा तो ऑफ कोर्स we note का स्क्वायर बाई टू, बड़ा माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ से x की बेटा मेरे पास वैल्यू आ गई है, x की वैल्यू आ गई है, क्या वैल्यू आ गई है, थ्री एम वी नॉट का square upon two times alpha की पावर वन बाई थ्री। ऐसा कोई ऑप्शन है क्या? थ्री एम वी नॉट का square, three M V naught का स्क्वायर अपॉन टू अल्फा की पावर वन बाई थ्री। हाँ बेटा ऐसा ऑप्शन है तो सही, पहला ही ऑप्शन है, पहला ही ऑप्शन है, ठीक है, टिक लगा देंगे। आगे चलिए बच्चा, नेक्स्ट हमारे पास एक डायग्राम दे रखा है, ठीक है बेटा, हमारे पास बेटा एक डायग्राम दे रखा है जिसके अंदर दोनों के दोनों हमारे पास कुछ गेट्स दे रखे हैं बेटा, हमें कुछ लॉजिक गेट्स दे रखे हैं और उन पर हमसे सवाल पूछा गया है। तो एक डायग्राम तो बड़ा सवाल में ही है जिसमें हमारे पास ये एक और गेट लगा रखा है, जस्ट मिनट बेटा, ये आपके पास एक और गेट लगा रखा है, ठीक है बेटा, अच्छी बात है। और दो आपके इस तरह से नॉर गेट लगा रखे हैं, ठीक है बेटा। ये ए है, ये ए का, ए को हमने नॉट गेट से गुजारा तो ऑफ कोर्स हमारे पास हो गया ए बार, ये हमारे पास हो गया ए बार। ये बी है बेटा, और गेट से निकला, और गेट से निकलने के बाद ऑफ कोर्स ये हो जाएगा ए। मैं यहां कहीं लिख दूं, यहां पर जो इनपुट आएगा that will be A bar और बी। फिर वापस से नॉट गेट से निकला, वापस से नॉट गेट से निकला तो वापस से इसका नॉट हो जाएगा। तो हमारा जो फाइनल रिजल्ट है बेटा, it is like this, it is like this, it is like this, it is always equals to बेटा, it is always equals to बेटा, it is always equals to A and B bar, it is always equals to A and B bar. अब इन जो चार ऑप्शन में है आप इनमें से चेक कर सकते हो कि कौन सा वाला ए एंड बी बार के बराबर है। तो बेटा इसमें से देखो तो ये तो ए है, ये ए गया है नॉट गेट से, तो यहाँ पर ऑफ कोर्स आपका सॉरी बी गया है बेटा नॉट गेट से, बी बार हो गया। यहाँ से ए आया है, यहाँ से बेटा बी बार आया है और बाद में आपके पास बेटा एंड गेट आ गया है। एंड गेट आ गया तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा that will be of course A B bar का एंड। तो ये जो ऑप्शन होगा, ये इनपुट सॉरी बेटा ये output and this output will be same. ये वाली बात अगर याद ना रहे तो हम इसको पूरी की पूरी सिचुएशन को ट्रुथ टेबल से भी सोल्व कर सकते हैं, कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है। जैसे मैं ट्रुथ टेबल से हल्का सा करके दिखाता हूं। पहले वाला, पहले वाले की मैं ट्रुथ टेबल बना रहा हूं।
है ना। सुनना, ये ए, ये बी, बड़ा फिर मुझे ए बार चाहिए, फिर मुझे ए बार और बी का और चाहिए, फिर मुझे ए बार और बी के और का नॉट चाहिए। आराम आराम से करते हैं। चलो, ये जीरो, ये जीरो, ए अगर जीरो है तो ए बार ऑफ कोर्स वन हो गया। जीरो और वन का और करना है, जीरो और वन का और करना है तो वन, दोनों में से एक भी वन हो गया तो वन। मुझे फिर आखिर में इसका उल्टा करना है, that is zero, that is zero. इसी तरीके से मैंने इसको जीरो लिखा, इसको वन लिखा, जीरो का उल्टा वन, वन और वन का और करना है, बड़ा क्या आएगा, ओ सॉरी, वन और वन का, वन और वन का और करना है, क्या आएगा वन, उसका फिर वापस से नोट करना है जीरो। ठीक है बेटा, फिर मैंने क्या किया, मैंने आ, इसको तो बड़ा दो बार जीरो लिख दिया, इसे वन लिखा, इसे जीरो लिखा। ए अगर वन है तो ए बार क्या होगा, जीरो। जीरो और जीरो का मैंने और किया तो जीरो आएगा, लेकिन मुझे इसका नॉट करना है तो ये वन आएगा। ये बेटा आपका वाई है एक तरीके से, ये आपका वाई। मैंने इसको वन किया, इसको वन किया, ये वन है तो उसका और जो होगा वो वन और जीरो का और करोगे तो क्या आएगा बेटा, वन आएगा। वन का उल्टा करोगे बेटा क्या आएगा, जीरो आएगा। ये इसकी ट्रुथ टेबल है। अब इन चारों के ट्रुथ टेबल बना सकते हो। आंसर ये है, इसलिए मैं इसको चेक, इसको इससे चेक करा देता हूँ, इससे चेक करा देता हूँ इसके ट्रुथ टेबल में क्या क्या होगा। सबसे पहले मुझे ए लिखना है, बी लिखना है, फिर मुझे बी का बार चाहिए, फिर मुझे ए और बी बार का एंड करना है, ए और बी बार का एंड करना है। देखते हैं, ए और बी दोनों zero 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 zero, B zero है तो बी बार तो बड़ा वन होगा। जीरो और वन का एंड करना है तो वन, सॉरी जीरो और वन का एंड करना है तो बड़ा क्या आएगा, जीरो। एंड में दोनों वन होंगे सिर्फ और सिर्फ तभी ये वन होगा, अदरवाइज वन नहीं होगा। ठीक है, आगे चलते बेटा, फिर क्या इनपुट चाहिए, जीरो एंड वन। मैंने इसे जीरो लिखा, इसे वन लिखा, लिखता हूं ये वन है तो ऑफकोर्स बेटा बी बार तो आपका जीरो आ गया, दोनों में से एक भी जीरो हुआ तो ये तो जीरो आएगा, जीरो वन तो बेटा रिजल्ट जीरो, जीरो वन तो रिजल्ट जीरो। अच्छी बात है बेटा, दिखाई तो दे रहा है। फिर मुझे क्या एंट्रेंस लिखना, वन एंड जीरो, एक वन लिखा, हाँ बेटा, ए को मैंने लिखा, क्या लिखना बेटा, ए को लिखा वन, थोड़ा बी को लिखा जीरो, बी को जीरो तो बी का बी का बार तो वन। मुझे अब, हम्म, ए और बी बार का एंड करना है बेटा, दोनों वन तो ऑफकोर्स रिजल्टेंट भी वन, रिजल्टेंट will be one बेटा, रिजल्टेंट यहाँ पर भी वन। लास्ट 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 मुझे दोनों वन करने हैं, ये वन ये वन ये वन तो बेटा ऑफकोर्स ये जीरो, इन दोनों का अगर मैं एंड करूंगा तो जीरो, यहाँ भी जीरो बेटा यहाँ भी जीरो। इसका मतलब इससे जो फाइनल एंट्री आ रही है और इससे जो फाइनल एंट्री आ रही है वो एग्जैक्टली सेम आ रही है, एग्जैक्टली सेम आ रही है। I hope you get the point. आगे चलते हैं, चलिए बेटा अगला सवाल। Next is weight at pole is 49 newton, then weight at equator is. अब बेटा वैसे इसका फॉर्मूला अगेन क्लास का ही एग्जांपल है, आपको थोड़ा याद भी होगा कि अगर इस तरह से हमारे पास ये अर्थ है, अर्थ जो है वो अपनी इस एक्सिस के अबाउट लगातार ओमेगा से घूमती रहती है। पोल पर अर्थ के घूमने की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ता और जो वेट है उसकी वैल्यू आती है आपके पास एम जी। किसी भी एंगल थीटा पर जो ऑब्जेक्ट है जो इस अर्थ के सरफेस पर पड़ा है उसका वेट का फॉर्मूला आया था M G minus M omega square R cos square theta. Omega है अर्थ का अपनी एक्सिस के अबाउट घूमने का एंगुलर वेलोसिटी, are है बेटा रेडियस ऑफ अर्थ। इस पॉइंट पर थीटा की वैल्यू 90 हो जाएगी तो कॉस 90 जीरो, तो यहाँ पर तो वेट हो गया एम जी। तो पोल पर तो वेट जो है वो एम जी ही है और जिसकी वैल्यू है 49 न्यूटन। मुझसे पूछा है कि इक्वेटर पर अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका वेट क्या होगा, बेटा उसका वेट होगा M G minus M omega square R cos square zero, that comes out to be M G minus M omega square R. वैसे ना हम लोगों को ओमेगा ऑफ अर्थ पता है बेटा, अर्थ का omega is of course 2 pi divide by time period of earth. बेटा अर्थ का अपनी एक्सिस के अबाउट रोटेट करने का ओमेगा है 24 into sixty into sixty. Radius of earth भी मुझे पता है 6400 किलोमीटर। ओ सॉरी कहाँ गया, हाँ बेटा 6400 किलोमीटर, तो बेटा मैंने इसको मीटर में कन्वर्ट कर दिया इस तरह से।
ये इतने मीटर। तो हम वैल्यूज रख के निकाल सकते हैं, आ, लेकिन आपको बड़ा वैल्यूज निकाल के, निकालने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि हमें इतना पता लग गया कि ये जो भी वैल्यू आएगी ये ऑब्वियस बात है कि 49 न्यूटन से तो कम ही आएगी। इन चार में से सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐसा था जो 49 न्यूटन से कम था, that was option number 1। Otherwise of course बेटा हमें वैल्यूज तो रखनी पड़ती, ठीक है। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। If the de Broglie wavelength of alpha particle and proton are equal, then the ratio of their velocities, of course they are talking about the magnitude of velocities, बड़े आराम से कर देंगे। Alpha particle, as you know it very well, alpha particle is just helium nucleus, 2He4, उसका मास बड़ा तुम लोग जानते हो कि 4 AMU होता है, ठीक है। और रही बात बड़ा प्रोटॉन की, प्रोटॉन का मास बड़ा ऑफ कोर्स है ना हमारा 1 AMU होता है। तो अगर इसका मास मैंने अगर m मान लिया तो इसका मास मुझे रफली 4m मानना पड़ेगा। दोनों की डी ब्रोगली वेवलेंथ मुझे सेम दे रखी है, सेम ही दे रखी है ना, तो डी ब्रोगली वेवलेंथ ऑफ क्या नाम है alpha particle is h upon four m alpha particle की velocity. De Broglie wavelength of proton h upon उसका मास इंटू उसकी वेलोसिटी, दोनों बराबर कर रखिए तो that is equals to h upon four m velocity of alpha particle. H से एच, मास से मास कैंसिल हो गया और बड़ा मेरे पास आ गया है, बड़ा क्या आ गया, velocity of alpha particle divide by velocity of proton. Velocity of alpha particle मेरे पास आ गया velocity of proton is equals to 4 times velocity of alpha particle. तो velocity of alpha particle upon velocity of proton मेरे पास आ गया 1/4, ठीक है। ये आपका आंसर है, सिंपल सा सवाल। आगे चलिए बच्चों, in light source emitting light if we change light from violet to red, बड़ा वायलेट से रेड कर दोगे तो क्या फर्क पड़ेगा, फ्रिंजेस बिकम डार्क। अरे नहीं बेटा, फ्रिंजेस तो जैसी, अ, ब्राइटनेस थी वैसी रहेगी, लैम्डा से क्या फर्क पड़ता है। The separation between two consecutive fringes decreases, ये हो सकता है। दो फ्रिंजेस के बीच का जो सेपरेशन है वो हमारी फ्रिंज विड्थ है, और फ्रिंज विड्थ का फॉर्मूला होता है lambda capital D upon small D. हम जानते हैं कि जो वायलेट है उसकी वेवलेंथ कम है और रेड की जो वेवलेंथ है बेटा वो ज्यादा है।
और रेड की अगर लैम्डा ज्यादा है तो ऑफ कोर्स बेटा बीटा ऑफ रेड जो आएगा वो बीटा ऑफ वायलेट से ज्यादा आएगा। इसका मतलब पहले तुम अगर वायलेट यूज कर रहे थे और अब अगर तुम रेड यूज कर रहे हो तो ऑब्वियस बात है कि फ्रिंज विड्थ बढ़ जाएगी। फ्रिंज विड्थ बढ़ जाएगी तो फ्रिंजेस के बीच का जो सेपरेशन है बेटा वो सेपरेशन भी तो बढ़ जाएगा। तो ऐसे देखने पे ऐसा लग रहा है कि ऑफकोर्स बेटा ऑप्शन टू तो जस्ट उसका उल्टा बोल दिया कि बेटा separation between two consecutive fringe will decrease, पहले वायलेट था बेटा फिर रेड कर दिया। चलो फिर बाकी ऑप्शन कर लेते हैं। Intensity of central maxima will increase, नहीं ऐसा कुछ कह नहीं सकते, है ना। सेंट्रल मैक्सिमा की इंटेंसिटी तो इस बात पर डिपेंड करती है कि जो मैं लाइट फेंकी है उसकी इंटेंसिटी क्या है। Intensity of central maxima will decrease, नहीं, ये तो पक्की बात है कि ये ऑप्शन वन टू थ्री ये तो गलत है, क्योंकि लैम्डा पर डिपेंड तो सिर्फ और सिर्फ फ्रिंज विड्थ करती है। तो ऐसे केस में हम, मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि बेटा जो ऑप्शन नंबर टू है शायद या तो उसके अंदर इंक्रीजेस लिखा होगा या फिर पहले रेड होगी और बाद में वायलेट होगी, तो इनमें से कुछ ऐसा हो सकता है। ये तो बेटा हमने ऐसे जो हैंड रिटन जो, अ, पेपर आया था जो बच्चों ने भेजे थे उनमें से निकाल के लिखा, ठीक है। लेकिन तुम कॉन्सेप्ट तो मेरे ख्याल से समझ ही गए हो कि क्या क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट, बड़ा बहुत ही आसान सा सवाल। स्विच एस को हमने क्लोज किया है टी इक्वल टू जीरो पर। Find the current given by the battery just after closing the switch. Switch को जस्ट क्लोज करते ही बैटरी में से करंट क्या होगा, बड़े आराम से कर देंगे। जस्ट क्लोज करोगे ना तो आपका ये जो क्या नाम बेटा ये इंडक्टर है, it will behave like a broken wire, because time t is equals to zero पर इंडक्टर जो है वो ब्रोकन वायर की तरह बिहेव करता है, इनफाइनाइट रेजिस्टेंस की तरह बिहेव करता है। ये वाला inductor also behave like broken wire. तो यहां से और यहां से तो शुरुआत में कोई करंट जाना ही नहीं है, सारा का सारा जो करंट होगा स्विच को ऑन करते ही वो यूं निकल जाएगा। और इस करंट की वैल्यू हम बड़े आराम से, कैसे बेटा, बड़े आराम से, बड़े आराम से लिख सकते हैं कि current is equals to no voltage है बेटा, दो और दो चार ओम का रेजिस्टेंस है, नाइन बाई फोर बेटा कितना हो गया टू पॉइंट टू फाइव। करंट जो आएगा बैटरी में से वो टू पॉइंट टू फाइव एम्पियर आएगा। कोई ना कोई ऑप्शन होना चाहिए, ऑफ कोर्स बड़ा ऑप्शन वन आपका आंसर। आगे चलिए बच्चों, next is find frequency of oscillation of spring block system. बेटा एक स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम दे रखा और मुझे उसकी फ्रीक्वेंसी निकालनी है, निकाल लो। पहली बात तो चाहे ऐसे हॉरिजॉन्टल, चाहे इस सिस्टम को इंक्लाइंड रख लो, चाहे हॉरिजॉन्टल रख लो, टाइम पीरियड तो सेम ही आएगा, बिकॉज टाइम पीरियड जो है वो कभी भी कांस्टेंट फोर्स पर, मतलब M G sine theta, M G cos theta, normal, इन पर डिपेंड नहीं करता। तो चाहे आप पूरे के पूरे सिस्टम को हॉरिजॉन्टल में रख लो, चाहे आप इस पूरे के पूरे सिस्टम को वर्टिकल में रख लो, बेटा आंसर तो आपका सेम ही आएगा। तो चाहे उसको सवाल कर लो चाहे इस सवाल को कर लो, आंसर तो सेम है।
ये के और ये के दोनों सीरीज में नहीं है, पैरेलल में है। और अगर पैरेलल में है तो तुम इस बात को बड़ा बड़े आराम से जानते हो कि हमारे यहाँ पर के इक्विवेलेंट जो आएगा वो आएगा K one plus K two, that comes out to be two K. रही बात टाइम पीरियड की, time period is of course two pi root M by K equivalent. K equivalent कितना है बेटा? टू के। रही बात फ्रीक्वेंसी की, frequency is of course one by T, that comes out to be one upon two pi root of two K by M. है क्या ऐसा कोई ऑप्शन? बड़ा वन अपॉन टू पाई, ठीक है, और टू के ऊपर ये रहा, ये आपका आंसर। आगे चलिए बच्चों, next is in which of the transition in hydrogen like atom the frequency of the emitted photon will be maximum. अगर किसी भी लेवल से, किसी भी लेवल से बेटा कोई ट्रांजिशन अगर हो रहा है तो उस केस में जो फोटोन निकलेगा उसके पास एन, फ्रीक्वेंसी कब ज्यादा होगी? हम जानते हैं कि उस फोटोन के पास एनर्जी होती है एच इंटू एफ। फ्रीक्वेंसी ज्यादा मतलब फोटोन के पास एनर्जी ज्यादा, फोटोन के पास एनर्जी ज्यादा, इस बात का मतलब यह है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो अपने ट्रांजिशन के अंदर सबसे ज्यादा एनर्जी लॉस करना चाहिए। पहले वाले केस में इलेक्ट्रॉन जो है वो टू से वन पे आता है, दूसरे वाले केस में, अ, फोर से थ्री पे आता है, तीसरे वाले केस के अंदर फाइव से फोर पे आता है और चौथे वाले केस में थ्री से टू पे आता है। हालांकि, अ, जो स्टेप्स हैं वो तो वन वन है, लेकिन you know it very well कि ये वाला डिफरेंस बड़ा होता है, ये छोटा होता है, ये और छोटा होता है और ये और छोटा होता है। तो जब आपका इलेक्ट्रॉन n equal to to से n equal to one पर आएगा, उस केस के अंदर वो इलेक्ट्रॉन सबसे ज्यादा एनर्जी लॉस करेगा, और अगर एनर्जी सबसे ज्यादा लॉस तो ऑफकोर्स जो फोटोन निकल रहा है उसके पास भी एनर्जी सबसे ज्यादा, एनर्जी ज्यादा तो ऑफकोर्स फ्रीक्वेंसी भी उसकी सबसे ज्यादा। सो बेटा answer should be, uh, two to one. चलिए बच्चों आगे चलिए। नेक्स्ट is बेटा इसमें इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जरूर लिखे हुए हैं, अदरवाइज बेटा ये क्लास का ही एग्जाम्पल डिट्टो है ना। अ, बस मैंने, अ, चार्जेस लिख दिए होंगे, मैंने कैपिटल क्यू और स्मॉल क्यू लिख दिया होगा बेटा, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ये ई एप्सिलॉन और ऐसा कुछ ना कुछ हमें दे रखा है। अ, मास ऑफ प्रोटॉन दे रखा है एम पी और, अ, ठीक है बेटा इलेक्ट्रॉन फिक्स कर रखे हैं और डिस्टेंस बेटा कितने टू डी पर, ठीक है फ्री। सुनो सिचुएशन ऐसी है, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन फिक्स है, चार्ज है माइनस ई, ये इलेक्ट्रॉन फिक्स है, चार्ज है माइनस ई, बीचों बीच एक प्रोटॉन है जिसका मास है एम पी और जिसका चार्ज है ऑफकोर्स बेटा प्लस ई। हमें सवाल में क्या रखा है कि हमने इस इलेक्ट्रॉन को हल्का सा ऊपर की तरफ डिस्प्लेस किया, लेट से एक्स, ये डिस्टेंस आपके पास डी है, ये डिस्टेंस आपके पास डी है, टोटल डिस्टेंस टू डी है। ये इलेक्ट्रॉन जैसे ही यहां पर पहुंचेगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन इसे अपनी तरफ किसी न किसी फोर्स से खींचेगा, ये वाला इलेक्ट्रॉन भी इस प्रोटॉन को अपनी तरफ किसी न किसी फोर्स से खींचेगा। अगर ये वाला एंगल थीटा है, ये वाला एंगल थीटा है, तो बेटा ये वाला एंगल थीटा है, ये वाला एंगल थीटा है। एफ कॉस थीटा, एफ कॉस थीटा हो गया कैंसिल, नीचे की तरफ मेरे पास कुछ ना कुछ फोर्स आएगा, that force will be of course two F का साइन थीटा। हमें कहा गया है कि प्रूव करना है कि अगर मैं इस प्रोटॉन को हल्का सा डिस्प्लेस करूं ऐसे परपेंडिकुलरली तो इसकी ऑसिलेशन की एंगुलर फ्रीक्वेंसी चाहिए। अब यार ये तो प्रूव हो गया कि ऊपर डिस्प्लेस कर रहा हूं तो नेट फोर्स नीचे, तो ऑसिलेशन तो करेगा, लेकिन आ, उस ऑसिलेशन का टाइम पीरियड निकालने के लिए पहले आपको फोर्स लिखना पड़ेगा। ये जो नेट फोर्स है, this net force is two F sine theta, two times F. ये वाला इलेक्ट्रॉन इस वाले प्रोटॉन पर कितना फोर्स लाएगा? One upon four pi epsilon naught Q one Q two upon distance का स्क्वायर, डिस्टेंस का square is d square plus x square into sine theta. Sine theta is perpendicular upon hypotenuse, that is equals to x upon hypotenuse. Hypotenuse is root of d square plus x square. तो मेरे पास ये आ गया three by two. Sir oscillation करने के लिए या फिर सिंपल हार्मोनिक मोशन करने के लिए फोर्स तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स होना चाहिए। सर एक्स तो यहाँ पर ऊपर भी है नीचे भी है। हम ये एज्यूम कर लेते हैं कि हमने इस पार्टिकल को स्लाइटली डिस्प्लेस किया है, तो डी स्क्वायर के सामने एक्स स्क्वायर की वैल्यू बहुत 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 छोटी है, और हम कह सकते हैं कि हमारा जो नेट फोर्स है वो आ गया है टू ई स्क्वायर, अच्छा टू को तो बेटा हटाई दो, E square upon two pi epsilon naught d square plus x square तो डी स्क्वायर, उसकी पावर थ्री बाई टू हो गया डी क्यूब इंटू एक्स। क्या force directly proportional to x आ गया है? यस, तो पक्की बात है कि एस एच एम करेगा। And net force must be equals to mass of proton into acceleration, mass of proton into acceleration. तो मेरे पास एक्सेलरेशन की वैल्यू आ गई बेटा, कितनी आ गई है? E square upon two pi epsilon naught d cube into m into x. Acceleration is equals to something into x. We know it very well कि this something is your omega square. Omega is of course angular frequency. Angular frequency but आपके पास आ गई है रूट ऑफ, बेटा क्या आ गई है? Root of E square upon two pi epsilon naught m d raise to power three. E square बेटा ऊपर ई स्क्वायर तो है, इसमें नीचे है two pi epsilon naught m d cube, ये वन आपका आंसर। ठीक है बेटा, बच्चों को याद भी आ गया होगा बेटा क्लास का एग्जाम्पल। ठीक है, next is if soft iron, मतलब फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस है, is placed in external uniform magnetic field, size of domain change होगी, ओरिएंटेशन चेंज होगा, दोनों चेंज होंगे। अगेन क्लास में लिखा रखा है बेटा आप लोगों को वाली बात कि मान लीजिए कि आपके पास ये कोई सॉफ्ट आयरन है, ठीक है, ऐसे सॉफ्ट आयरन है, उसके अंदर ऐसे बड़े बड़े डोमेन्स, जो भी फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं उनके अंदर ऐसे बड़े बड़े ऐसे डोमेन्स बने होते हैं, जो डायपोल मोमेंट्स ऐसे ऐसे होते हैं, ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। एक के अंदर मैं उल्टा लेता हूं, जैसे मान लो इसमें ऐसे, और मैंने कोई इस तरफ एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगा दी। जैसे मैंने ऐसे एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड निकाल लगा दी, क्लास के नोट्स में लिखा भी रखा है बेटा आपको कि जो मैग्नेटिक फील्ड की तरफ वाला रीजन डोमेन होगा उसकी साइज तो बढ़ जाएगी, जो अपोजिट वाला है उसकी बड़ा घट जाएगी, और बाकी लोग जो हैं बड़ा वो भी अलाइन होने की कोशिश करेंगे किसकी तरफ, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड की तरफ। तो they will, uh, ऐसे कह सकते हो कि साइज भी चेंज होगी और ओरिएंटेशन भी चेंज होगी। Size of domain will change and orientation will also change. ठीक है, आसान सा सवाल है बेटा, आगे चलते हैं। Which of the following represent, uh, travelling wave? Travelling wave के लिए expression should be like this, T minus X upon V या फिर T plus X upon V, इस तरह कोई एक्सप्रेशन होना चाहिए। इसमें है T plus minus something, इसमें भी है, लेकिन इसमें x अलग से भी दे रखा है, तो ये तो नहीं हो सकता। यहां पर T minus X upon V, T minus X upon V ऐसा कुछ नहीं है, ये दोनों हो नहीं सकते। इसमें T minus X upon V type है तो सही, लेकिन यहां पर भी x है, तो बड़ा आंसर कौन सा है, पहला है, तो बड़ा ठीक है, ऐसे ही फर्जी सवाल है। चलिए बच्चों अगला सवाल करते हैं। प्रेशर वर्सेस वॉल्यूम कर्व दे रखा है, ए से बी तक आइसोथर्मल है, बी से सी तक आइसोकोरिक है और सी से बी तक एडियाबैटिक है। प्रेशर और वॉल्यूम ग्राफ के अंदर दे रखे हैं। ए से बी तक का जो टेम्परेचर है वो हमें टी दे रखा है। ए से बी तक का जो टेम्परेचर है बड़ा मुझे वो टी दे रखा है। ए वाले पॉइंट पर बड़ा प्रेशर है पी, वॉल्यूम है वी। बी वाले पॉइंट पर प्रेशर है पी बाई टू, बड़ा वॉल्यूम है टू we. मुझसे पूछा कि इस पूरे पूरे साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन कितना है। Very simple, extremely simple. A से बी आइसोथर्मल प्रोसेस है, work done will be N R T log of V final upon V initial, that is 2V upon V, that comes out with 2. आखिर में नंबर ऑफ मोल्स को 1 रख देंगे। बी से सी तक आइसोकोरिक प्रोसेस है, तो ऑफ कोर्स बड़ा work done will be 0। C से ए तक एडियाबैटिक प्रोसेस है। I am hoping that कि बेटा एडियाबैटिक प्रोसेस का वर्क डन आपको पता है, ठीक है। पी बी, सी से ए आ रहा है बेटा, सी से ए, तो P final V final, final pressure है पी, फाइनल वॉल्यूम है वी, माइनस इनिशियल प्रेशर है पी बाई फोर, वॉल्यूम है two V upon one minus gamma, that is P V upon two बड़ा नीचे आ जाएगा one minus gamma. Total work done क्या होगा, दिस प्लस दिस। लेकिन चारों ऑप्शन के अंदर बड़ा, अ, प्रेशर और वॉल्यूम में आंसर नहीं दे रखा, नंबर ऑफ मोल्स और टेम्परेचर में दे रखा है। मैं बड़े आराम से कह सकता हूं कि ना, जैसे मान लो ये वाला पॉइंट है, यहाँ पर प्रेशर है पी बाई टू, वॉल्यूम है टू we, तो pressure into volume must be equals to N R T. Two से टू गया, तो जहां कहीं पी वी लिखा है मैं वहां पर एन आर टी लिख सकता हूं। तो पी वी को मैंने लिख दिया N R T upon two times one minus gamma. दोनों इन तीनों को मैंने ऐड किया तो मेरे पास वर्क डन आ गया N R T L N two plus one upon two times one minus gamma. बड़ा ही आपका आंसर आना चाहिए। नंबर ऑफ मोल्स बड़ा वन रख देना, नंबर ऑफ मोल्स को पहले ही आंसर आ गया, बस बड़ा मैंने इतना सा फर्क रखा है कि बेटा मैंने वन माइनस गामा लिखा हुआ है, यहाँ पर गामा माइनस वन लिखा हुआ है, वहां पर बड़ा प्लस है, यहाँ पर माइनस है, तो आपका पहला आंसर आ जाएगा। ठीक, चलिए बेटा नेक्स्ट इज बेटा एरर का सवाल है, और मोर और लेस, अ, ये शायद बड़ा आपने इवन, अ, क्लास में ही कर रखा अपन लोगों ने, तो बहुत ही आसान सा सवाल है, और वो भी शायद तुमने एग्जाम दिया होगा उससे तीन चार दिन पहले अपन लोगों ने क्लास में सवाल कर रखा है। मेरे ख्याल से वैल्यूज ही मोर और लेस बड़ा वैसी है। ठीक, तो सुनिए, हाँ, टाइम पीरियड दे रखा है T is equal to two pi root L by G किसी भी सिंपल पेंडुलम का। मुझे जी में एरर निकालनी है। अगर टाइम पीरियड की वैल्यू 1.95 है, लेंथ आपका 1 मीटर है, लीस्ट काउंट, लीस्ट काउंट मतलब एरर, एल में एरर 1 मिलीमीटर है और टाइम पीरियड में एरर बड़ा 10 मिली सेकेंड है। तो ठीक है, मुझे जी में एरर निकालनी है, निकाल लेंगे। मैं बड़े आराम से लिख सकता हूं कि T square is equals to four pi square L by G. मैं लिख सकता हूं कि टी इज इक्वल्स टू, नहीं मुझे जी निकालना है, मुझे निकालना है G is equals to four pi square L upon T square. Error का फॉर्मूला मैं तुम्हें सिखा रखा है कि बड़ा पावर को नीचे ले आया करो, और हम लिख सकते हैं बड़े आराम से D G upon G into hundred, बड़ा परसेंटेज एरर निकालें ना इसलिए, should be equal to four pi square तो कांस्टेंट है, एल पर पावर 1 है तो सीधा लिख दो D L upon L into hundred, T पर पावर माइनस टू है तो टू को नीचे ले आओ, और एरर में कभी माइनस नहीं आता, हमेशा प्लस आता है, two times D T upon T into hundred. Sir values रखनी, बड़ा आंसर आ जाएगा। जैसे लेंथ में कितनी एरर है, 1 मिलीमीटर की, 1 मिलीमीटर, मिलीमीटर मतलब ten raise to power minus three metre. Actual length कितनी है, 1 मीटर, मीटर से metre cancel, multiply with 100 plus two times time period में कितनी एरर है, बड़ा टाइम पीरियड में एरर है, एरर है 10 मिली सेकेंड, 10 मिली सेकेंड मतलब ten raise to power minus two, मिली मतलब टेन रेस माइनस थ्री, तो ten into ten raise minus three कितना है ten raise minus two upon actual time period, actual time period है one point nine five into आपका हंड्रेड। ये तो आ गया मेरे पास पॉइंट वन प्लस ये दोनों क्या हो गया cancel, plus two upon one point nine five. ठीक है ना, ये कितना आ गया, अ, two plus point one nine five divide by one point nine, मैं बड़ा ऐसे कह रहा हूँ, two divide by one point nine five. हाँ बेटा करना divide, two divided by one point nine five, ये आ गया one point zero two, one point zero two तो ये आ गया, पॉइंट वन पहले से है तो बेटा लगभग लगभग one point one two percentage के आसपास आना चाहिए। ऑप्शन दे भी रखा बेटा, थर्ड ऑप्शन दे रखा, ये आपका आंसर, ये आपका आंसर। चलिए बच्चा आगे, x ray tube experiment accelerating voltage is given as 1.24 mega volt, बेटा ये कैपिटल है मतलब mega volt. Find the cut off wavelength, very simple. Cut off wavelength वाले केस के अंदर जितना आपका एक्सेलरेटिंग वोल्टेज ने, जितने आपके एक्सेलरेटिंग वोल्टेज ने इलेक्ट्रॉन को एनर्जी दी होगी, कितनी एनर्जी दी होगी, ई इंटू वी ए, वो सारे के सारे फोटोन के फॉर्म में बाहर निकल जाते, that is equals to H C by lambda. और ये लैम्डा हमारा कट ऑफ वेवलेंथ था, इसका फॉर्मूला था H C upon E times V. H C अपन ने याद भी कर रखा है 12,400 इलेक्ट्रोवोल्ट एंगस्ट्रॉम डिवाइड बाई ये ई तो इलेक्ट्रो है ही, इलेक्ट्रो से इलेक्ट्रो कैंसिल। एक्सेलरेटिंग वोल्टेज मुझे दे रखा है one point two four into ten raise to power six volt, volt से वोल्ट कैंसिल। बेटा मेरे पास आंसर आ गया, क्या आंसर आ गया, one two four double zero divide by one point two four into ten raise to power six. एक दो तीन चार, चार डॉट इधर ले आ, तो one point two four into ten raise to power four, ये बड़ा दोनों कैंसिल हो गए, मेरे पास आ गया ten raise to power minus two, बड़ा सिर्फ और सिर्फ क्या बचा है angstrom, ten raise to power बड़ा माइनस टू एंगस्ट्रॉम आना चाहिए। बड़ा ten raise to power minus two angstrom आना चाहिए। अगर बेटा नैनोमीटर में कन्वर्ट करूंगा तो ये हो जाएगा ten raise to power minus 3 नैनोमीटर। ऐसा बेटा कौन सा ऑप्शन है? पहला बेटा आपका ऑप्शन है, ये आपका आंसर है। ठीक है, ठीक है, आगे चलें। मैंने बेटा एंगस्ट्रॉम में निकाल दिया, नैनोमीटर निकाल देना क्योंकि सारे ऑप्शन नैनोमीटर में थे। चलिए next is read the given statement. A transistor can be made by using two PN diode connection in series. झूठ है तो ऐसा थोड़ी है कि यार एक पीएन डायोड लगा दिया फिर एक पीएन डायोड और लगा, दोनों को सीरीज में लगा दिया तो पीएनपी बन गया, ऐसा थोड़ी होता है। सिखा रखा तुम लोगों को, बल्कि बोला है जिस टाइम पर ट्रांजिस्टर पढ़ाया गया था तो मैंने साफ साफ इस बात को बोला था कि हम एक सिंगल प्लेट लेंगे इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की, प्योर सेमीकंडक्टर की, और हम उस सिंगल प्लेट पर तीन तरह से डोपिंग करेंगे। यहां पर चलो पी की डोपिंग करेंगे, फिर यहां पर एन की डोपिंग करेंगे, फिर यहां पर पी की डोपिंग करेंगे। ऐसा नहीं कि यहां पर पी की कर दी, यहां पर एन, पहले पी की कर दी, फिर एन की कर दी, फिर पी की कर दी, तीन अलग अलग ले ली और उनको चिपका दिया, ऐसे सीरीज में थोड़ी लगा देंगे। एक ही इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होगा और इस तरह से करेंगे। I hope आपको याद होगा। तो पहला स्टेटमेंट ही आपका गलत हो गया, ये तो झूठ है बेटा। ऐसे नहीं कि दो पीएन डायोड ले लिया और सीरीज में लगा दिया, ऐसा नहीं, ऐसा कभी नहीं करने के लिए कहा मैंने आपको, लिखा रखा बेटा आपको ये बात। Beta is I C upon I B, ये सही लग रहा है बेटा, ऊपर तो हमेशा आई सी होता है, नीचे बेटा ठीक है, बीटा के केस में आई बी होता है और, अ, अल्फा के केस में आई ई होता है। तो दूसरा वाला सही है, पहला वाला गलत है, पहला वाला गलत है, दूसरा, हाँ ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू हो गया, ऑप्शन नंबर टू हो गया। आगे चलिए बच्चों, मुझे क्या रखा है, which of the following curve represent relation between velocity with displacement of the particle performing SHM. Simple सा सवाल बेटा, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट के बीच में इक्वेशन जानते हैं, v is equals to omega under root of a square minus x square. मैं लिख सकता हूं कि v square is equals to omega square a square minus omega square x square. मैं लिख सकता हूं कि v square plus omega square x square is equals to omega square a square. मैं लिख सकता हूं कि v square upon omega square a square plus x square upon a square is equals to 1. As you know it very well, gets an equation of ellipse. Again बेटा क्लास के एग्जांपल है सारे के सारे, graph will be like this. अगर ये v है और ये x है तो बेटा ये वाला पॉइंट आपका आएगा ओमेगा a, ये वाला पॉइंट आएगा माइनस ओमेगा a, बेटा ये वाला पॉइंट आएगा प्लस एम्पलीट्यूड, बेटा ये वाला आएगा माइनस एम्पलीट्यूड। कौन सा ऑप्शन? एलिप्स। बेटा स्पेलिंग गलत है, सही गलत है, ठीक, ये आपका ellipse. Next, which of the following, uh, appropriate regarding Bohr's model? बेटा बोर्स मॉडल में स्पीड किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? फ्रीक्वेंसी के। मैंने तो अगेन बेटा आपको बहुत सारे बताए थे यार, ठीक है, अब तुम देख लो यार अपने हिसाब से, तुम्हें रेडियस तो कम से कम याद आ रहा होगा कि जो रेडियस कि जो रेडियस है it is directly proportional to N square by Z. ये तो याद रहता होगा, इससे सारे निकल जाएंगे, सारे निकल जाएंगे इससे। जैसे, अ, मुझसे पूछ रखा है स्पीड, वैसे स्पीड भी याद करा रखा है, नहीं याद है तो ऐसे कर लो, M V R is equals to N H upon two pi. बड़ा बोर्स पोस्टुलेट ये था, तो आप बड़े आराम से कह सकते हो कि V is equals to N H upon two pi M R. ये तो सब कांस्टेंट है, इनमें इंटरेस्ट नहीं है, इसमें इंटरेस्ट नहीं है मुझे तो सिर्फ और सिर्फ इनमें इंटरेस्ट है। That is N upon R. R बेटा पहले से एन स्क्वायर अपॉन जेड, बेटा एक एन से एन क्या हो गया, कैंसिल, जेड बाई एन। तो speed directly proportional to Z by N है, तो ए तो बड़ा पक्की बात है कि सही है, तो ए तो पक्की बात है कि सही है, लेकिन ए सही है ये पहला स्टेटमेंट भी कह रहा है, दूसरा भी कह रहा है और चौथा भी कह रहा है, पक्की बात है कि तीसरा तो गलत हो गया अपना। ठीक, अगला चलते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। ठीक है बेटा, वो कितने चक्कर काटता है क्लास में निकाल रखा है, लेकिन मैंने ये भी कहा था बेटा याद मत करना। और ठीक है सर, कैसे निकालें इसको बेटा, अगेन सिंपल, फ्रीक्वेंसी निकालने के लिए आप कह सकते हो कि देखो हम जो पार्टिकल चक्कर काटता है उसके लिए two pi by two pi radius upon V, sorry ये तो टाइम पर लिख दिया है, ओमेगा is of course बेटा we by are. Frequency क्या होता है, ओमेगा अपॉन टू पाई, तो that is V upon two pi R. Again बेटा टू पाई तो कांस्टेंट है, उसमें तो मैं इतना इंटरेस्ट है ही नहीं, मुझे तो सिर्फ और सिर्फ ये जेड और एन में इंटरेस्ट है। वी जो आया है उसमें तो जेड अपॉन एन आया है, और नीचे जो आर है उसमें हम पहले से जानते हैं कि एन स्क्वायर अपॉन जेड आया है, तो जेड स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, एन क्यूब नीचे आ जाएगा, Z square upon N cube, नहीं नहीं बेटा उसमें तो जेड क्यूब लिखा हुआ है, बी गलत हो गया, बी गलत हो गया, बी गलत हो गया, तो सेकंड ऑप्शन हो नहीं सकता, फोर्थ हो नहीं सकता, सिर्फ और सिर्फ पहला होगा। फिर भी ट्राई करना चाहो, फिर आगे अपना आंसर तो आ चुका है, फिर भी तुम्हें और देखने और देख लो। मुझसे पूछ रहे हैं कोलम्बिक फोर्स, बेटा हमारा जो प्रोटॉन बीचों बीच है प्लस ई, और जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है माइनस ई, और उन दोनों में सेपरेशन है आर। कोलम्बिक फोर्स बताओ बेटा, कोलम्बिक फोर्स होता है K Q one Q two upon R square. इन सब में तो के में और इस ई में तो बेटा ना तो कोई एन है ना कोई जेड है, सिर्फ और सिर्फ आर स्क्वायर में है। तो something something upon R square, R square में आ जाएगा एन की पावर फोर, जेड स्क्वायर आ जाएगा ऊपर, तो Z square upon N four, Z square upon N की पावर फोर।
बेटा मुझे तो सी भी गलत लग रहा है, बाकी तुम एक बार ऑप्शन चेक करना, ठीक, वापस से चेक करना। जेड स्क्वायर अपॉन एन की पावर फोर, ये लग रहा है। काइनेटिक एनर्जी, हाँ बेटा kinetic energy is of course half M V square, half और एम तो ठीक है बेटा, वी स्क्वायर की अगर बात करें तो that will be Z square upon N square. बेटा वी तो जेड बाई एन था तो Z square upon N square. तो मुझे तो यार दो सही लगे बेटा, कौन से कौन से, ए और डी। बाकी बेटा आप ठीक है, मेरे ख्याल से कोई ना कोई, अ, ऑप्शंस में गड़बड़ होगी, या तो बेटा वहां पर वो वाला जो ऑप्शन था उसमें कोई गड़बड़ होगी या इसमें कोई गड़बड़ होगी, तुम एक बार चेक करना, ठीक है बेटा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट is charge पड़ा है बारह microcoulomb, distance six centimetre from the centre of a square of side बारह सेंटीमीटर। अगेन बेटा क्लास का एग्जांपल है ना, as shown in figure, electric flux through the square, very easy. सुनना बेटा, अगर मेरे पास ये क्यू चार्ज है और यहां से ए बाई टू डिस्टेंस दूर ऐसे एक स्क्वायर प्लेट पड़ी है, उसमें से कितना फ्लक्स पूछ जाएगा मुझसे ये निकालना है। इस स्क्वायर प्लेट के साइड जो है वो ए है, मतलब बेटा ये डिस्टेंस आपकी सिक्स सेंटीमीटर है और बेटा ये आपके पास बारह सेंटीमीटर, तुमने इसको ए लिख दिया, इसको बड़ा सॉरी इसको ए बाई टू लिख दिया, इसको मैंने ए लिख दिया। आप इसे ऐसा मान सकते हो कि एक तरीके से हमारा जो चार्ज है वो यहाँ कहीं पड़ा है, किसी क्यूब के, ऐसा क्यूब जिसके साइड है ए, उसके सेंटर पर पड़ा है और ये ए बाई टू। इसका चार्ज अगर क्यू है तो ये कुल मिलाकर जितना फ्लक्स निकालेगा, जितना फ्लक्स निकालेगा तो हम जानते हैं that is Q upon epsilon naught. मैं आपसे जानना चाहता हूं कि इस नीचे वाले फेस में से कितना निकालेगा, तो आप बोलोगे सर ये बिल्कुल बीचों बीच है तो छह फेस से बराबर निकालेगा, तो नीचे वाले फेस से जो फ्लक्स निकलेगा that will be of course Q upon six epsilon naught. तो आपका आंसर आना चाहिए Q upon six epsilon naught, Q upon six epsilon naught. बेटा क्यू कितना है, क्यू कितना है, क्यू कितना है, बारह microcoulomb, twelve into ten raise to power minus six coulomb upon six times epsilon naught. बेटा epsilon naught is eight point eight five into ten raise to power minus twelve, रफली बेटा, ठीक है। तो बेटा थोड़ा सा डिवीजन करना है। अम, बेटा ऊपर तो आ गया two into ten raise to power six और नीचे आ गया बेटा एट पॉइंट एट फाइव, तो टू डिवाइडेड बाई बेटा कितना एट पॉइंट एट फाइव, ये बड़ा point two two six into ten raise to power six, मैं इसे लिखता हूँ two two six into ten raise to power three. तो बड़ा इस एक्स की वैल्यू आ गई है टू टू सिक्स, बड़ा इस एक्स की वैल्यू आ गई है टू टू सिक्स। ठीक है बच्चा, चलिए अगले पेज पे आइए बेटा। अच्छा, इस अगर मान लो कि बेटा इसकी वैल्यू याद ना हो ना एप्सिलॉन not की, तो कोई खास इतना इशू है नहीं। इस एप्सिलॉन not की जगह आप ऐसे वन अपॉन फोर पाई के भी लिख सकते हो, और के तुम जानते हो nine into ten raise point nine, वो भी लिख सकते हो, आंसर सेम ही आएगा। चलिए बेटा, ए रॉड ऑफ लेंथ बेटा दे रखी है, mass six K G is bent to form a regular hexagon. अच्छी बात है बेटा। Find moment of inertia of the hexagon about the axis perpendicular to the plane of the hexagon passing through its center. ठीक है, कर लेंगे बेटा, आसान सा सवाल है। हमारे पास इस तरह से एक हेक्सागन है, ठीक है बेटा, पूरी लेंथ एल है तो ऑफ कोर्स हर साइड की लेंथ है एल बाई सिक्स। पूरे का मास एम है तो बेटा हर का मास है एम बाई सिक्स। पूरा जो ये छह रोड्स हैं एक तरह से, एक रोड, दो रोड, तीन रोड, चार रोड, पांच रोड, छह रोड, ठीक। हर का मास बेटा कितना हो गया M by six, M by six. मुझे पूछा मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहां से, इस हेक्सागन के सेंटर से यहां से निकाल लेंगे। इसमें से किसी भी एक रोड को अगर देखूं तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहां से तो मुझे याद रहता है, यहां से मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है M L square by twelve. क्या होता है बेटा, M L square by twelve. M नहीं, एक रोड का मास है M by six, M L square by twelve plus, मुझे यहां के वर्ड थोड़ी निकालना है, मुझे तो यहां के वर्ड निकालना है, तो यहां से यहां तक बेटा आपके परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम लगा दो बेटा। तुम जानते हो कि रेगुलर हेक्सागन में अगर ये लेंथ आपके पास अगर एल बाई सिक्स है बेटा, this also comes out be L by six, total angle आपका सिक्सटी आएगा बेटा, ये वाला एंगल आपका कितना आएगा, थर्टी आएगा। ये अगर एल बाई सिक्स है तो ये एल बाई सिक्स का कॉस थर्टी, एल बाई सिक्स का cos thirty, cos thirty is root three by two. तो यहां से तक पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाओ। पैरेलल एक्सिस थ्योरम कहता है इसका mass M by six into distance का स्क्वायर, यहां से यहां तक के डिस्टेंस का स्क्वायर, यहां से यहां तक के डिस्टेंस का स्क्वायर हो गया three times L square upon six into two, ट्वेल्व का स्क्वायर। ये तो एक का हुआ बेटा, ऐसे कितनी रोड्स आपके पास? छह रोड हैं, मल्टीप्लाई विद सिक्स, बड़ा मल्टीप्लाई बाई सिक्स। ये बड़ा आपका आंसर होना चाहिए, ये बड़ा आपका आंसर होना चाहिए। मैं इसका आंसर लिख देता हूँ बेटा, मैंने सॉल्व तो कर रखा है बेटा। इसका आंसर आपके पास आएगा पॉइंट एट, बेटा कितना आएगा? पॉइंट एट के जी पर मीटर स्क्वायर। बेटा इसका आंसर जो आएगा that will be point eight K G पर मीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आगे चलिए बेटा। Next is, next is two objects of mass ratio one is to two have ratio of kinetic energy A is to one, if their momentum are same find A. बड़ा ऐसे फर्जी सा सवाल है यार, ठीक है बड़ा। Mass of, mass of A upon mass of B is half, kinetic energy of A is to kinetic energy of B is A is to one. बड़ा मुझसे पूछा मोमेंटम का रेशियो क्या होगा, कर लो बेटा, कई तरीके से कर सकते हो। काइनेटिक सॉरी मोमेंटम उन दोनों का सेम है, मैं नहीं बोल रहा बेटा, सब सेम बोल रखा है कि momentum of, uh, A is equals to momentum of B. तो बेटा उनके, uh, मुझे उस, uh, काइनेटिक एनर्जी का जो रेशियो वो निकालना है, निकाल लेंगे यार। काइनेटिक एनर्जी को बड़ा आराम से लिख सकता हूँ, P square upon two times mass. Kinetic energy of B को लिख सकता हूँ P square upon two times of mass, लेकिन दोनों का मोमेंटम तो सेम है, टू से टू बड़ा क्या हो गया, cancel. M B upon M A तो टू आएगा, अगर M A upon M B अगर हाफ है तो एम बी अपॉन ए में बेटा कितना आएगा, टू आएगा, तो ए की value comes out to be two, बेटा ए आपका टू आ गया। ठीक है बच्चों, आगे चलिए। Two cars both are moving toward each other with a speed of 7.2 kilometers per hour. Source A produces a sound, बड़ा जिसकी फ्रीक्वेंसी दे रखी है, beat frequency heard by the person sitting in car A. ठीक है बेटा, ये रही आपके पास, ये रही बेटा आपके पास कार ए। कार ए के पास बेटा वेलोसिटी है सामने की तरफ u, is moving toward each other. सामने बेटा कार बी है, उसके पास भी बड़ा स्पीड है यू। यार ना JEE Main ने और आईआईटी एडवांस ने बिल्कुल ऐसे कैसे सवाल कई बार पूछ लिया यार। इवन एक बच्चे ने एक मेरे को शायद कोई मैसेज भी किया था कि सर, अ, डॉपलर के सवाल होते तो आसान है और उसमें mathematics थोड़ी सी टफ होती है, तो वो बात उसकी सच भी थी। हालांकि मैंने उसे जवाब ये दिया था कि ठीक है बेटा डॉपलर वगैरह के सवाल में थोड़ी सी कैलकुलेशन तो होती है, उस कैलकुलेशन को कर लोगे तो आंसर तो आ ही जाएंगे, और डॉपलर में पक्का होता है कि हाँ ठीक है कैलकुलेशन को तो आंसर तो आ ही जाएगा, तो इसमें बड़ा अप्रोक्सीमेशन लगाने होते हैं। ठीक है, मान लीजिए कि इसने बड़ा फ्रीक्वेंसी जो छोड़ी है वो एफ नॉट है, तो इस एक के अंदर जो बालक बैठा है वो एक तो फ्रीक्वेंसी सुनेगा एफ नॉट और एक और सुनेगा, कौन सी वाली? Source A produces a sound, source B ने कोई साउंड नहीं निकाली है, फिर सर दो फ्रीक्वेंसी कैसे सुनेगा? एक तो खुद की आवाज सुनेगा, एक इससे जो साउंड गई है वो बी से टकराएगी और फिर वापस आएगी। बी पर कितनी टकराएगी बेटा, बी पर कितनी टकराएगी, मैंने उसको एफ वन लिख दिया है। बेटा मैं स्पीड ऑफ साउंड को एक बार के लिए सी लिख रहा हूं, सी लिख रहा हूं। ये ऑब्जर्वर है, नजदीक आ रहा है इसलिए प्लस you, source है नजदीक आ रहा है इसलिए minus U times actual frequency F naught. अब एफ वन गिरी है, वही साउंड बेटा वापस आएगी, लेकिन ये एफ वन नहीं सुनेगा, ये कुछ और सुनेगा। ये क्या सुनेगा? एफ टू। वापस से डॉपलर लगाओ, मैं उस एफ टू को लिख सकता हूं। अब ये ऑब्जर्वर हो गया, ये सोर्स हो गया, ऑब्जर्वर जा रहा है नजदीक तो सी प्लस you, source आ रहा है नजदीक इसलिए C minus U times actual frequency कितनी छोड़ी गई थी वो बेटा आपकी F one, that is of course C plus U upon C minus U times F one. F one is already C plus U upon C minus U into F naught. That comes out to be of course कितना आगे बढ़ाई, C plus U upon C minus U का whole square times F naught. हमसे पूछा है कितनी बीट फ्रीक्वेंसी सुनोगे बेटा, बीट फ्रीक्वेंसी ऑफ कोर्स एक फ्रीक्वेंसी तुम ये सुन रहे हो, एक फ्रीक्वेंसी तुम ये सुन रहे हो, दोनों का जो डिफरेंस है वही तो आपकी बीट फ्रीक्वेंसी है। तो डिफरेंस निकाल लो और चिल मचाओ। तो चलो डिफरेंस निकालते हैं। हम जो बीट फ्रीक्वेंसी सुनेंगे उसकी वैल्यू होगी this minus this, C plus U का whole square upon C minus U का whole square minus one times F naught. C minus U का होल स्क्वायर तो आ गया नीचे, सी स्क्वायर सी स्क्वायर दोनों तरफ से cancel, U square U square दोनों तरफ से कैंसिल, यहां पर टू सी वी, सॉरी यहां पर two C U minus minus two U C, ऊपर जाएगा four C U times F naught. अब बेटा वो वाला इंस्टेंट आ गया जब अप्रोक्सीमेशन लगाना था, और जैसे मैंने आपको पहले कहा भी था सी के सामने यू बहुत छोटा है तो नीचे वाले सी माइनस यू को तो सी लिख दो, तो ऊपर मेरे पास आ गया फोर सी यू, नीचे आ गया भाई यू जो है मतलब 7.2 किलोमीटर पर आवर जो है ये तो स्पीड ऑफ साउंड के सामने बहुत छोटा है, वो तो किलोमीटर पर आवर में, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करो तो और छोटा आएगा। तो c माइनस यू को बड़ा मैं c लिख सकता हूं, उसका स्क्वायर सी स्क्वायर टाइम्स बेटा आपका एफ नॉट, सी से c बेटा cancel, that comes out be four U F naught upon C. बेटा सिर्फ और सिर्फ वैल्यूज रखनी है, फोर ठीक है बेटा, यू बेटा 7.2 किलोमीटर पर आ रहा है, पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करो, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 7.2 इंटू फाइव अपॉन एट्टी, ठीक है बेटा, 7.2 इंटू फाइव बेटा कितना आएगा, थर्टी सिक्स अपॉन एट्टीन, बेटा 2 आएगा। एफ नॉट कितना है, 676, नीचे है सी बेटा कितना है, 340। ठीक है बेटा, निकालना बच्चों कितना आता है बेटा, 170 बेटा देखना कितना आ गया, two into two into six seven six divided by eighty five, बेटा 15.90 आया होगा यार, बेटा 15.90 आया होगा। हमें बेटा नियरेस्ट इंटीजर टिक करना है तो 16 टिक कर देना, ठीक है। चलो चलिए बेटा, on applying force on a rod along its length the rod gets elongated by 4 centimetre, 0.04 metre. अच्छी बात है बेटा, आपके पास बेटा ये कोई रॉड है ऐसे, लेंथ बेटा एल है, लेट्स से बेटा क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है बेटा वो ए है, यंग्स मॉडुलस आपका वाई है, बेटा आपने कुछ ऐसे फोर्सेस लगाए तो इसकी लेंथ बढ़ गई है 0.04। हम जानते हैं कि क्या फंडा है, फोर्स अपॉन एरिया, ये आपका stress upon strain, strain is delta L upon L is equals to Young's modulus. मेरे पास आ गया that is F into L upon delta L is equals to Young's modulus. यहां से मेरे पास चेंज इन लेंथ बड़े आराम से आ गई है, बड़ा चेंज इन लेंथ कितनी आ गई है, F L upon A Y. ये हमारी चेंज इन लेंथ है। पहले वाले सवाल में चेंज इन लेंथ है 0.04 is equals to F L upon A Y. If the length of rod is doubled, अगर रॉड की बेटा लेंथ दुगनी होती और डायमीटर भी दुगना होता, फोर्स सेम लगाते, तो अब इस केस में हमारी रॉड की लेंथ कितनी बढ़ती, मान लेते हैं कि डेल्टा एल बढ़ती।
मान लेते हैं कि डेल्टा एल बढ़ती, फोर्स उतना ही, लेकिन रॉड की लेंथ एल नहीं बेटा, टू एल। डायमीटर अगर तुम डबल करते तो एरिया चार गुना होता, तो पहले अगर एरिया ए था तो अब four four A into Young's modulus. This is my equation number two, this is my equation number one. जैसे मैंने delta L upon zero point zero four किया, दिस अपॉन दिस किया, F L F L A Y A Y, ये बड़ा कैंसिल हो गया, ये ऊपर आएगा तो बड़ा मेरे ख्याल से टू बाई फोर आ गया होगा। बड़ा डेल्टा एल मेरे पास आ गया जीरो पॉइंट जीरो टू, बड़ा उसे मैं लिखता हूँ two into ten raise to power minus two. कितना आंसर आ गया, कितना आंसर आ गया, टू आ गया। एक्स की बड़ा वैल्यू आपके पास दो आ गई बेटा, बड़ा एक्स की वैल्यू दो आ गई। चलिए बच्चों नेक्स्ट, हमारे पास एक सिलेंड्रिकल वायर है, रेडियस गिवन है, सिलेंड्रिकल वायर है, रेडियस गिवन है, वैल्यूज हम आके रख देंगे। इसका कंडक्टेंस दे रखा है बेटा मुझे, इसका मुझे कंडक्टेंस दे रखा है, अच्छी बात है। कंडक्टेंस बेटा तुम जानते हो कि रेजिस्टिविटी का उल्टा, मैं उसको सिग्मा ले देता हूँ। If the potential gradient along the length of cylindrical wire, बेटा पोटेंशियल ग्रेडियंट बोल दो या इलेक्ट्रिक फील्ड बोल दो, एक ही बात है। इलेक्ट्रिक फील्ड भी गिवन है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड ही एक तरह से यूनिट से भी दिख रहा है, वोल्ट पर metre. Current flowing the cylindrical wire is this much, current पूछा है, कर देंगे यार, ऐसा मुझे कोई खास दिक्कत तो लग नहीं रही। बहुत सारे तरीके हो सकते हैं सोचने के। एक तरीका मेरे पास ये है कि मुझे सिग्मा दे रखा है और ई दे रखा है, तो बड़ा याद करो हमारे पास एक फॉर्मूला था E is equals to rho into J, rho था रेजिस्टिविटी, इसको मैं लिखता हूँ one upon sigma into J, मेरे पास आ गया J is equals to E into sigma, J आ गया, जे मतलब करंट डेंसिटी, तो करंट कितना होगा, करंट होगा of course J into area, area है बेटा आपका पाई आर स्क्वायर, तो मेरे पास आ गया that is equals to E into sigma into pi R square. सिर्फ वैल्यूज पटकनी बेटा, ठीक है कर लो। चलो मैं भी हल्की फुल्की वैल्यूज रख देता हूँ। सबसे पहले तो ई टेन मिली वोल्ट है बेटा, तो ten into ten raise to power minus three, sigma कहाँ गया बेटा five into ten raise to power seven, ऐसा यूनिट में छेड़ने की जरूरत ही नहीं है। पाई बड़ा पाई को मैं एक बार थ्री पॉइंट वन फोर लिख देता हूँ। रेडियस का स्क्वायर बड़ा जीरो पॉइंट फाइव मिलीमीटर है तो zero point five into ten raise to power minus three का होल स्क्वायर। करना बेटा देखना क्या करें, ten raise to power minus three ये हो गया ten raise to power four, मेरे पास आ गया five into ten raise to power five into three point one four into बड़ा ये फाइव का स्क्वायर कितना हो गया twenty five into ten raise to power minus eight.
मुझे बड़ा किसमें पूछा है, हाँ अच्छा पाई में पूछ रखा है, तो बड़ा इस पाई, इसको तो पाई लिख दो, इसको तो पाई लिख दो। तो मेरे पास आ गया that is equals to five pi into one twenty five into ten raise to power minus three ampere. ठीक है ना, आंसर बेटा मुझे मिली एम्पियर में चाहिए, तो ये मिली एम्पियर और पाई तो बड़ा आपका सेट हो जाएगा। बड़ा हमारे पास ये तो सेट हो जाएगा। मेरे पास आ गया that is equals to five into one twenty five, five into one twenty five ten raise to power minus three बड़ा मैंने मिली एम्पियर लिख दिया, एक बड़ा पाई पहले से ही है। और बड़ा फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव नहीं, बड़ा फाइव इंटू, मैं इसको लिख सकता हूँ फाइव रेस टू, मैं इसे कंपेयर कर रहा हूँ five raise to power three into pi milli ampere. तो बड़ा पाई ठीक है, मिली एम्पियर ठीक है, वन ट्वेंटी फाइव को मैंने जानबूझ के five raise to power three इसलिए लिखा है क्योंकि सवाल में x raise to power three लिखा था, तो हमारे पास एक्स की value comes out to be five. Integer में आंसर चाहिए था इसलिए इतनी सारी मेहनत करनी पड़ी, बाकी तो ठीक है बेटा आंसर ऐसे भी छोड़ तो सकते ही थे। चलिए बेटा आगे चलिए, एक हमारे पास एक एलसीआर सर्किट है। एलसीआर सर्किट में ऑफ कोर्स इंडक्टर है, कैपेसिटर है और रजिस्टर है, ठीक है बेटा, और आपके पास कोई ना कोई इस तरह का एसी सोर्स है। पावर कंजम्पशन जो है आपका वो 16 वाट दे रखा है बेटा, 16 वाट दे रखा है। एक वोल्टेज सोर्स की फ्रीक्वेंसी दे रखी है, वोल्टेज सोर्स है उसकी फ्रीक्वेंसी दे रखी है, और 120 वोल्ट बड़ा में ऐसे दे रखा है। 120 वोल्ट अगर कुछ नहीं बोल रखा तो ऑफकोर्स आरएमएस वैल्यू ही है। मुझसे पूछा कि बताओ इस सर्किट का रेजिस्टेंस क्या होगा। वेरी सिंपल, सारी की सारी जो कहानी है वो बड़ा इसमें छुपी हुई है रेजोनेंस पावर में। रेजोनेंस पावर वाले केस में बेटा याद करो, जब हमारा सिस्टम इस तरह से रेजोनेंस में हुआ करता था तो ये जो एक्सएल और एक्ससी हुआ करते थे ये आपके कैंसिल हो जाया करते थे, और जेड की जो वैल्यू है आपके पास वो आर आया करती थी, पावर की जो वैल्यू थी वो मैक्सिमम आया करती थी, and that was simply E square by R. XL और एक्ससी तो चाहिए ही नहीं, और एक्सएल और एक्ससी नहीं चाहिए तो ये जो फ्रीक्वेंसी है ये मेरे लिए बेटा कोई यूजफुल है ही नहीं, मेरे किसी काम की नहीं है। मैं बड़े आराम से कह सकता हूँ कि मुझे रेजिस्टेंस निकाला गया है तो that is of course E square upon P. E है बेटा कितना 120, तो 120 into one twenty upon power, कितना बड़ा पावर, सिक्सटीन वाट। ठीक है बेटा, हाँ चार से बेटा ये कैंसिल होगा तो कितना आएगा थर्टी, चार से बेटा ये कैंसिल होगा तो कितना आएगा थर्टी, बेटा थर्टी इंटू थर्टी कितना आएगा नाइन हंड्रेड। ठीक है बेटा, चलो आगे चलते बेटा। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट इज एक और सवाल। A gas is at RMS speed of 200 meter per second at 27 degree Celsius. बेटा 27 degree Celsius is of course 300 Kelvin. तो RMS दे रखी है 200, तो 200 is equals to under root of 3 R T upon molar mass. Pressure का कोई यूज ही नहीं है, जबरदस्ती लिखा हुआ है, ठीक है। If its RMS speed is something else, something else कितनी बता रखी है, x upon root three बता रखी है। कब? जब आपका टेम्परेचर 127 डिग्री सेल्सियस है। 127 डिग्री सेल्सियस को अगर केल्विन में कन्वर्ट करूंगा तो 400, that is equals to under root of three R into four hundred upon F. कर लो बेटा सोल्व, प्रेशर वेशर कोई यूज ही नहीं है, दोनों को बेटा डिवाइड कर दो, मेरे पास आ गया x upon two hundred root three. बेटा मैंने इसको इससे डिवाइड किया तो ये रहा था, ये रहा था, ये रहा था, ये रहा था, बेटा कैंसिल हो गया और मेरे पास आ गया रूट ऑफ चार सौ बटे तीन सौ। बेटा root three hundred, root three hundred cancel हो गया, रूट फोर बटा कितना हो गया टू, मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई है चार सौ। बेटा एक्स की value comes out to be four hundred. ये हमारा आंसर बेटा फोर थाउजेंड नहीं है, फोर हंड्रेड है, ये हमारा आंसर है। ठीक है बेटा, चलिए आगे चलते हैं बेटा। ठीक है, बाकी तो बेटा सवाल रिपीट ही है, है ना। बेटा मैंने शायद 27 क्वेश्चन सोल्व कर दिए, तीन सवाल बेटा मिले नहीं, है ना, वो जब मिल जाएंगे तो उनको भी हम सॉल्व कर ही देंगे। इन सवालों के अंदर बेटा कैलकुलेशंस वगैरह में या फिर वैल्यूज़ वगैरह में हल्की फुल्की, अ, ऊंच नीच हो सकती है, but, uh, I hope you know that कि सारे सारे मेमोरी बेस्ड ही है, बट कॉन्सेप्ट्स तो मैंने लगभग लगभग आपको सारे के सारे बता ही दिए। जिन बच्चों का अभी भी कोई स्लॉट बचा हो उन सबको ऑल द बेस्ट।